इस किसिम के व्यकति को जो क्यवल एक परिवार का नहीं है वो आपके घर के क्यवल नहीं है वो वो एक समाज का नेता है अगुवा है मारने के पहले उसका भी मुल्यांकन करना पड़ेगा क्या आप उसकी विचार्धरा को मारना चाहते हैं वो सोशितों के लिए लड़ रहा है, बराबरी के लिए लड़ रहा है, समानता के लिए लड़ रहा है, उसका एक बड़ा योगदान है देश समाज में, उसके आप हत्या कैसे कर सकते हैं? बना दे लपाबा मित्रों, आपको मालूम है, इनरदेव बर्मा जी कोई एक साधारन व्यक्ति नहीं थे, ये बहुत ही शुल्जे हुए बीबेकवान एक समाज के नायक थे, और इनकी हत्या करके समाज क्या जो प्रिवर्तन में लगे हुए थे, उस धारा को मोड़ने की और इनकी प्रिवार में जो विकास हो रहा था, जो सिच्छा के अलग जगा रहे थे, उसको अरूध करने की जो नाकाम कोशिस की है, उन हत्यारों का मनसुबा द्वस्थ होगा. मित्रों, आप लोग सब को जानते हैं, कि इस तरह के घटना देने का इंजाम जो करते हैं, वो अपने को भले ही जो समझे, लेकिन अभी तक जितने भी इस तरह की घटना ए घटी है, और जो घटना के अंजाम जो अपराधी देते हैं, चाहे वो अपराधी मन चले लोग हो, या सासक बर के लोग हो, वो काहिल और जाहिल ही सावित आज तक हुए हो, चाहे सासक देशी या बिदेशी रहा हो, या सामानती प्रविर्ती के जो मन चले लोग रहे हो, वो आज तक वो जाहिल और काहिल ही सावित हुए हैं, तो हम ऐसी दूख के घड़ी में लंबी बाते न करके, हम इतना जरूर कहेंगे, कि यह जो काम किये हैं, जो हमारे महापुर्खों का संकेत था, कोड में, कि सिक्षित बनो, संगठीत रहो और संगहर्ष करो, तो इन्होंने सिच्छा को बहुत महत्व पूर्ण दिये, और अपने सारे कठिनाईयों को जहलते हुए, बच्चे को जो पढ़ाने में इन्होंने जो भूम का निभाई है, और आगे बढ़ाया है, हम उनको इस बुद्धी को नमन करते हैं, दाब देते हैं, और हम उसके अनुकर्ण करने का सपत लेते हैं, और लोगों को सला भी देते हैं, इनका जो कारिकर्म रहा, वह देश के तमाम दवे कुछे लोगों के लिए, आगे बढ़ाने के रूप में, वह प्रत्चाहन देने के रूप में रहा, और तमाम हम लोग जो हैं, इनके नितित्वे में, जब तक रहें, इनका मार्ग दर्षन हम लोग लेते रहें, इंदरदेव प्रसाद बर्मा की हत्या, दस नमबर को माली थाना के अंतर, मुंझहुली जमुआ मोड के आसपास में, एक साजिस के तहर, उनकी हत्या कर दी गई है, और उस हत्या में सामिल लोग, जो हैं, जिनोंने यह सड्यन्त रचा है, मैं नूँ उन हत्यारों के परती, घुरनिंदा व्यक्त करता हूं, और संग और दल के साथियों से मैं यह आसाय यह विश्वास रखता हूं, वैसे हत्यारे को समाजिक रूप से भी बहिस्कार करने के लिए, हम सबों को प्रेणा लेनी की जरूरत है, और समाजिक बहिस्कार के द्वारा ही, वैसे हत्यारों का जो अन्ध हत्या करने के लिए, जो कदम उठाएंगे, उनका मनोबल तूटेगा, और जब तक समाजिक बहिस्कार के रूप में हम निर्दने नहीं करते, उनके प्रतिक कठोरता से नहीं पेशाते, तब तक ऐसी हत्याएं होती रहेगी, इंदर देव परसाद भर्मा, जिन उदेशियों से, जिन कठिनाईयों से जूजते हुए, इन्होंने अपनी परतिभा का लोहा मनवाया, वह अविस्मर निये है, क्योंकि इनकी जमीन 15 वर्सों से परती थी, इसके बवजूद भी इन्होंने अपने विवेक, मीनत, खुन और पसीना को भागर और सुखा कर कर गगे, अपने परिबार के सदस्यों को उची सी उची सिक्षा दिलाने में इन्होंने अहम भुन का निबाई, और उनके परिबार के उचे अस्तर पर जाने से, कुछ लोग को पेट में दर्ध होने लगा इसलिए इसी सद्यांतर के ताहट उनकी हत्या की गई है और जो हत्यारे हैं उनको प्रसासन से प्रखंड अस्तर से ले करके जिलास्तर और राजस्तर से मैं यह मांग करता हूं कि उन हत्यारों को जल से जल पकड़ करके कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और समाज में यह संदेश जाए कि हत्यारे चाहे कितना भी गुप्त रूप से र इसकार उसे पूनुरुप से निर्वाह नहीं करती है तो हम लोग बाद्धों करकर करके एक उग्रांदोलन करने के लिए हम लोग प्रेडितों करके बाद्ध हो जाएंगे और हमम प्रशासंसे भी आशा कर रहे हैं कि जू हत्यारे हैं उनको अविलम से अविलम गिरफ्तार कर करके उन्हें सजा दिलाने का काम करें आज इंद्रदेव बर्मा जी हमारे बीच में नहीं है यह समाज का बहुत अपुर्णिये च्छती हुआ है सभी सुमें यह आगरे पुर्वक निवेदन करेंगे कि इनका जो मिशन था जीवन का चारो छेतर समाजिक सांस्क्रितिक आर्थिक राजनितिक बदलाव चाहते थे और अपना परिवार चलाते हुए दुख सुख को देखते हुए इस मिशन को पूरा करने में अपनी जान गमा दे तो सबसे पहले तो इस हत्या का निंदा हम लोग निंदनिये भी से तो है हैं साथ है हैं हम अपने दल के महामंत्री राश्टी अध्यक्ष परदेश अध्यक्ष से यहनिवेदन भी करेंगे कि अगर अभिलम गिरपतारी नहीं होती है तो इस परखंड में हम लोग धर्ना परदर्शन अनिष्चित कालीन के लिए रखेंगे जब तक हत्यारा को गिरपतार नहीं किया जाता है जैसा काई इनर्दो बर्मा वैसे सक्ष्ट ब्यक्ति थे जो अकेला चल कर भी अपने घर परिवार में अपने भातीजे और बच्चों को उस सिखर तक पहुँचाया जो कुस्वाहा समाज में शायद ऐसा सोच रखते हैं लेकिन इन्होंने जगदो प्रशाद के राह पर चल कर रामसरू बर्मा की राह पर चल कर समाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन करते हुए इन्होंने जिस मुकाम पर अपने अजय कुमार लखा को पहुँचाया शायद बहुत कम इने गिने लोग हैं तो ये बिडले जैसा काई इनर दो प्रशाद बर्मा जी एक जुझारू करमट सेल करांतकारी ब्यक्ति थे अपने कविता के माध्यम से गौँ अश्तर से लेकर देश राज अश्तर पर लोगों को जागरुक करने का काम करते थे और मानवाद के लिए एक सचे सिपाही थे आज नहीं रहने के कारण हमारे दल संग में अभाव खल रहा है लेकिन कहा क्या जाए नवे परतिशत के लोग ही एनकेन परकेन वाले असमाजिक तत्व के लोग अपराधी तत्व के लोग इनसे यह ही था कि इतना के बावजूद भी खित परती रखकर भी हम इनको पीछे नहीं किया तो साजिस के तहद इनका हत्या किया गया है और यह परसासन को गंभिरता पुर्वक लेना होगा अगर जदी नहीं लेगा तो संग दल के लोग इसके लिए जोस भरी आक्रोस पूर्ण आंदोलन करने के लिए मजबूर और लाचार हो जाएंगे तो उपस्थित सोख सभा में पितातु लभी भावगन मतायों नौजवान साथियों आज निर्देव वावू हम लोग के विच से चले गए इनका कार्ज का परसंसा जितना भी किया जाए कम है कि दारा के उल्टी चल करके अपनी पहचान बनाया विकट से विकट प्रस्थिती में भी अपना धर्ज को कभी खोया नहीं और हमें याद है जब हमको पहली मुलका 399 में हुआ था मेरी दादी का सोग सभा में रामा वावू के द्वारा ही इनका एड़ेस हमको मिला था टो में जब मिया से मिला और कहा कि सर में पाफ़ा बार्न काम कर रहा हूं मेरे पिता जी भीन यह और तीन भाऑ हैं तीन भाई में दू भ्हाई हम लोग सलट आप साथ है ऑखना वह पिचली थो एथ अब हम हाला कर दिए कि हम सोग सभाग करेंगे हम मता नहीं मुड़ाएं तो इन्होंने कहा कि वे हीचे काप रही है आप जाए और हम आ जाएंगे उस्तितिको और इन्होंने पहुचा और लोगों का सहयोग रहा उस दिन से मैं इनका काफिर नद्दी काया जब मैं अमबा में भी रहा तो इनका मार्क दर्शन हमको हमेशा मिलते रहा इनर्देव वाबो हमेशा संस्कृतिक सुधार की बात किया जो पाखंडवादी है जो ठगने का व्योस्ता है उसका इन्होंने हमेशा खुल करके विरोध किया और लोगों को बतलाया भी आज भारत में दो तरह का व बिद्या है मंत्र बिद्या दूसरा है तंत्र बिद्या मंत्र बिद्या सा कुछ मिलने वाला नहीं है फिर भी उसका परचार परसार आज की सरकार या इसकी ब्योस्था के लोग करते रहे हैं लेकिन मंत्र बिद्या के जग अगर तंत्र बिद्या का प्रयोग किया जा तो प तंत्र बिद्या ही हम लोग का आगे ले चलेगा और उस बिद्या पर ही हम लोग आगे चलेंगे तभी रास्ता साफ होगा। आपने देखा होगा कि सर्प है उस सर्प अपना बिल नहीं बनाता है। चूहा के बनाए हुए बिल में रहता है और चूहा को भी खा जाता है आज है मंत्र विद्या के लोग के द्वारा यही किया जा रहा है मंत्र विद्या का ठीकेदार कहीं मंदिर नहीं बनाता है और मंदिर हमारे जैसे नर्देवावु के जो कार्ज है यह 90 परतिस्त जग्देव वावु के सपना को फूरा करने के लिए जो इन्होंने आगे बढ़ा जग्देव वावु ने जो कहा था कि 90 परतिस्त लोग का हिमायती तभी होगा कि सीछाएगा और सीछा के बल पर ही चलेगा तो देखा गया है कि वो ठिकदार मंदिर नहीं बनाता है बगकि मंदिर हमारे लोग बनाते हैं और मंदिर में रह करके हमारे चगावा खा करके वो हम ही लोग को जुल्म करता है तो इसलिए कहा गया कि सचे तो हुए तंत्र वीद्या को पनाईए मंत्र वीद्या को छोड़िये मैं विशेश आगे ना कहके अपनी बानी को बिर्याम देता हूं इनरदेव बावु अमर रहें अमर रहें 12-11 अक्टूबर 1990 में जब वोट कलब पर हम लोग धरना दे रहे थे तो अंतिम भार्थी जी का भासन था कि जगदेव बावु के हत्या कांग्रेशी हुकूमत के गोली से हो गई इंद्रा गांधी करवा दी लेकिन जगदेव परसाथ के खंदान के लोगों ने इंद्रा गां लेकिन इंद्रा गांधी के खंदान का सत्या नास हो गया है उसी तरह से हमारे इंद्रदेव बार्मा जी का जो हत्या हुआ है उसका आने वाला समय में आप से आप सत्या नास हो जाएगा इन ही चन सब्दों के साथ में बने जो बर्मा जी का काम था संस्कीर्तिक समाजिक परिवर्तन आर्थिक राजनितिक उनके परिवार को लोग बरंदेव भाई आंगे बढ़ाने का काम करेंगे हम लोग अगर गिरिफतारी नहीं होती है तो हम लोग पर खंड जीला अबर रा कुछ कहतेंही हुआने हैं इनए को फंदार नहीं है हमको पहुट संथानां आ कि हम क्या करें हैं विजएश तो कुछ ना कहेंगे लेकिन कहना है हमारा पूरे समाज के कि नर्देव जी के हत्यारा के हम पकड़ेंगे हम लोग सब सांथ रहेंगे कि दबने वाले नहीं हम दमन से तरे अपने प्रानों के बाजी लगा देंगे हैं इन हत्यारों के पकड़ने के लिए और इस तरीका से कहके आगे तो हम कहतें लेकिन कहने में सचम नहीं हैं हाँ अब हम भी से क्या कहेंगे एक गीत के माध्यम से पूरे परिवार रो रहे हैं हर ब्यक्तीन का साथ ही रो रहा है और इसके भी से में कहना है कि हमरी के छोड़के कहवा गईलाय भईया हमनिक तू अहरा बना देल भईया हमनी के तू अहरा बना देल पापा हमनी के तू अहरा बना देल पापा लेली हर जन मिया पापा दू धवा पिला वाला देगा देगी चाले खातिर हाम के बता वाला अदू धबात हमनी के अरखिला वला पापा हमनी के छोड़के कहवा गईला पापा अगे सच्छम गाने के लिए नहीं है कि अशिव्टे में दूख है इस तबाएब के तुछ मुपासिट अ तारिकारी गां मतावर बाहना मेरा घर जिला के माध में पड़ता है जिस कार्मा को यह चला रहे थे उस कार्मा से हमारा लगाव 77 से ही बन गया था और वहां से जब मिशन के साथियों के तरफ ध्यान जाता था तो हीरा और मोती की तरह इच्छेत्र में को दिखते थे है एक यहां पैठे है एक हमार पीजिस चले गए धायर नहीं पना रहा लेकिन हम सारे लोगों को संकाल प्लेने की जरुवत है जिसे मनसूबे के साथ इनके मनसूबे के लिए इनके मनसूबे को हम लोग भी चकनाच सूर करेंगे जिसी मैं बोल नहीं सकता हूं तो यहां पर हमारे सारे साथी उप्रस्थित हैं और इनके समंधी हैं कुटूम के लोग सारे लोग हैं हम लोग आज हैं आसू तो जरूर बाहर हैं लेकिन इनके आत्यारे को करी से करी सजा देने के लिए एक जोडार अंदोलन करेंगे जरूत पड़ेगा एसपी को गहरेंगे डीम को गहरेंगे मुखमंत्री को गहरेंगे लेकिन छोडेंगे नहीं धनवाज जयर जय नर्दोबर्बाव तथा इस सोक सवा में आये हुए हमारे भाईयों में बंबानों इन नर्दियों परसाद की गुनों को आँका नहीं जा सकता है जो भी लडाई लड़े तहां कि गरीब और किशानों के मजदूरों के हीत में लडाई लड़ते आये और जीन हत्यारों ने इनको हत्या किया उमें पूरे अपनी समाज से जितना भी सोक सवा में आये हुए हैं उस सभी भाई बंधों से मुझे अपील है कि एक जोड़दार अंदोलन कर उनकी मंसा को चकना चूर करने का किरपा करें और इनकी हत्या से सोशित समाज दल और अरजक संग दोनों को अपुर्णिये छती हुआ है इसका भारपाई करना बहुत मुश्कील है और इन्होंने आजीबन समाज को बदलने का परियास इन्होंने करते रहा और उनका जो परियास अधूरा रहा वह हम तमाम साथ ही मिल करके उनकी जो शपना है उसको पूरा करेंगे और इन्द्र देव बर्मा जी ये के शफल कार्ज करता थे शफल ब्यक्ति थे हमेशा ततपरता से चाहे वारजक संग के लिए हो या सोशी समाज दल के लिए हो कोई भी कार्ज करम में ततपरता से भाग लेते थे और उसे पूर्ण करने की पूर्णता है पूरा कोशिश करते थे तो शाथियों इसे घटना से हम सभी शाथि बहुत आहत हैं और जो इनका हत्यारा है उन हत्यारों को जब तक जो है कड़ी से कड़ी सजा नहीं मिलती है प्रशासन उन्हें किरफतार नहीं करता है हम सभी एकात्रित हो करके इसके परती हम लोगे अंदोलन करने के लिए जह स्तत्परता से काम करेंगे यह समाज कितना निश्थूर है इस बात को बहुत ही गहराई से दरसाता है यह आदमी भले ही बिद्रोही थे लेकिन इनके मुखार बिंद से कभी ऐसी कोई बात मैंने जब से सोसित समाज दल में जुड़ा तब से और जब तक ये धर्ती पर रहे तब तक इनके मुख से कभी कटू बचन चुनने को नहीं मिला इतने सांत्पिरिय इंसान थे कि दुस्मन भी इनके आचार विचार वेवहार से सहम जाने वाली इनकी आचार विचार वेवहार था लेकिन जगदेब बाबु ने जिस बात को कहा पहली पिढ़ी के लोग मारे जाएंगे दूसरी पिढ़ी के लोग जेल जाएंगे तिसरी पिढ़ी के लोग समभता भारत पर सोसितों का राज सोसितों के लिए सोसितों के द्वारा तो जब तक हमारे नेताओं का हत्या होता रहेगा जब तक हमारे नेता कुरवानी देते रहेंगे, बलिदान देते रहेंगे, तब तक आप तमाम समाज के लोग यह मानिए कि पहली पिरी चल रहा है, दूसरी पिरी अभी नहीं आई है, दूसरी पिरी जब आएगी तो हमारे साथ तूड़े सुवे बिहार और भारत के लोग हमारे पीछे होंगे, जगदेब के कारवां को बिरात रूप देगी और उस समय इस देश की कानून बेवस्था बड़ा अस्तंभ अस्तब्ध स्थिति में हो जाएगी और जो बरतमान सरकार चला रही है, मनवादी सरकार जो है, वो हम लोगों को पकर-पकर के जेल में ठूसेगा और जब उससे और उग्र और तेज अंदोलन होगा, तब जाके सूसितों का राज अस्थापित होगा साथियों, हम तो इनको एक पाटी कार्ज करता के रूप में जानते थे, समझते थे, लेकिन आपके तो ये भाई थे, बेटा थे, आपके मिट्टी के लाल थे तो निश्चित रूप से हमसे ज़्यादा आप जरूर समझते होंगे, क्योंकि इंद्रदेव बर्मा जी को लालन पालन इसी मिट्टी में हुआ और इस कुरूर बिवस्था ने हमसे इनको छीन लिया, लेकिन ये रचनाकार भी थे, ये इतनी बेहतरीन बेहतरीन रचनाओं को सुनाते थे, जब कभी सोसित समाध दल का कार्ज करम हुआ करता था, जो लगता था कि एक छन के लिए मनें बहुत ही मारक और बहुत ही बौधिक गंभीरता, सारी बातें थी इनके रचना में, हम लोग इनरदेव बावु के हत्या के बुरुद्ध में एक जूट हुए हैं, इस देश में हत्या प्रधानमंत्रिक भी हुआ है, मुखमंत्रिक भी हुआ, उसका प्रतिक्रिया हुआ, प्रशासन एक्टिव हुआ और उसको पकरके और कोट ने सजा दिया, तो इनेरदेव बावु को हत्या कर दिया और प्रशासन एक्टिम ने हुआ या दुख के बाद है क्योंकि हत्या किसी भी हत्या कोई भी अपराद जो है उसकी जीमार सरकार होती है जंता उसके जीमार नहीं होता है कि इनेरदेव बावु के हत्या के जिमिवार सरकार है यहां के अरोंगावाद के जिला प्रशासन ने पुलीस प्रशासन ने स्याइडी विवस्था है जो अपराधियों को संदक्षित और सुरक्षित रहने देता है तो यह हत्या चलते रहेगा कि इनेरदेव बावु के हत्या के व्रूद यe हत्यारा शरकार खिलाफं कि खराहन एक जरौत है शंकलप लेगे जरौत है लेकिन संमाज हमको साथ नहीं दिया सोचिस समाजदल के साथ नहीं तीया इससान हो Sal finish नहीं दिया समाज ववस्था के जो हत्यारा है हत्यारा हात्यारी प्रशाशन है उसको साथ देते रहा लगातार तो पो पाफ्साद já हो सकता है इसलिए मित्रों ऐसे हत्यारी वेवस्था को बदलने के लिए शंकल्प लेने के जुरत है सोशिस समाधल प्रदेश कमिटी के ओर से हम इनरदेव प्रशाद के हत्या को निंदा करते हैं और शंकल्प लेते हैं आगे जो हैसे हमारे योद्धा को हत्या नहीं होनी चाहिए और ये प्रशाशन को हिदायद देते हैं आप वह कानून करवाई करें नहीं तो जन्ता शंगठन बाद्ध हो जाएगा मान लिजे कानून हाथ में लेने के लिए और मैं सोशिस समाधल के प्रदेश कमिटी के ओर से मैं इनको सरदास्व मनरफित करता हूँ और शंकल्प लेता हमें आजीवन जो जगदेबावु जिस विचार धारा को पर चलते हुए अपनी कुरवानी दे दिया हम उस जंडा को काले जंडा को जूकने नहीं देंगे उसके आन मान सान को हम रक्षा करेंगे आजीवन और उनसे मैं हम अमिनी समंधी कुछ बात भी किये अच्छे बात बताएं तो मैं इन देवाव को संगठन में रहते हुए इतना जरूर जानते थे कि वह सोशल दिमाग स के शंगठन में काम करते थे और उन्होंने उनका जो वे सहने नश्माक जो दरस नोमर के रोखा धाड़ी से कि उनका जो हत्यारा है किला है उनका गिरफतारी कैसे हो सजा कैसे हो तो जीवन और मरन बैज्यानिक भासा में ही है परिमात्मक से गुनात्मक क्यों लेकिन जो बेक्ति इस समाज के कल्यान के लिए समता स्वतंत्रात बंधुत भाईचारा के लिए जो काम करता है वह बेक्ति महान हो जाता है दुनिया उसकी कहानी कहती है इतिहास हो जाता है तो हमारे नर्देव बाबु भी ए औरंगा बाद जीले ही नहीं जैसा राज कमीटी के सोशी समाधियर के सज़स्ते तो पुरा बिहार इनके लिए आचुहें से अपना बहुत मने घायल है तो इसमें और का कहा जाए यह बहुत दुखत घड़ी है हम यही मांग करते हैं कि यह जो अपराधी है यह छूते नहीं उसकी कड़ी से कड़ी सदा होए और जो आगे समाध निर्रे करेगा उसके साथ मैं भी खड़ा रहूंगा लगो बुधाय जय भीम जय भारत जय समीधान जय इंदर्दे बर्मा जाहे सोशी समाध दल हो यह अर्जेक्सें हो समाज की कसोटी जो है उस पर हमें खड़ा उतरने की जिर्वत है समाजिक बहुत कार होना बहुत जलूरी है समाजिक बहुत कार अगर नहीं होगा तो ऐसे घटनाएं के जाम होता रहेगा लोग देते रहेंगे अब जहां तक इनर्देव पर फिलाज बर्मा जी का बहुत से लेख लिखे थे रामकरन जी पर लेख लिखे थे वो हाल ही में करेक साथूओं से बिचार साथा करने के लिए गए गए थे और उनको लिखने का यह मिला था जिमवारी मैं कहा था वो कहे थे किताब को छापने के लिए सोसिस पत्रिका के भी लोग कहें हैं अब इसमें पुईय की जरुवत होगी मैंने कहा था कि यह किताब के बार महलूँगा छपवा दूँगा आप पूरा किजे करिब करिब यह पूरा कर चुके थे कुछ यह बात रह गई थी जार्खन से जो अकलेज यह उनके पास भी मैं कहा था कि उनसे कुछ बात मिलेगी उनको मिर्टु परमान नहीं मिरा था इसके खुज में कई हुए से संपर्क किये थे तो अब इनके परवार वाले से कहां वो लेख है अगर देते तो पुना छपती इंदर देव परसाद का जो कविता था या किसी लोग समाजी के परवरतन की बात करते थे एक हमसे राजिनित में तो पिछे आये थे लेकिन सोसिस समाज दलके पूरा संबिधान और बिधान को जानते थे रट लिये थे इसलिए हमारे पास जब आते थे तो बिचारों का आधान परतान होता था सवंधाजनी सभा आज यहाँ पूरे गाओं ही नहीं बलके पूरे परखंड और जिला में सोक की लहर है जैसा हकाई इंदर देव परशाद बर्मा के हत्या होने से यह जो अपूर्णिय च्छती केवल समाज कोई च्छती नहीं हुई चुकि इनका जो पेशा था पेशा के हिसाब से सभी बर्गों में समाज के सभी बर्गों में इनका आना जना रहता था और यह बखुबी जिस जमीन को नापी करते थे उसमें आज तक कभी इनके नापी में कहाई कुछ चैलेंज नहीं किया तो यह अच्छे एक अमीन के काम भी करते थे और आज सच्मुच यहां प्रखंड अभी हमारे अंबा से होकर के जो पटना डालतंगने रोड है इसमें भी फोर लेन हो गया है अंबा से देव रोड ही तूलेन हो गया है इन दोनों रोड में जो नापी करने का जो सरकारी अमीन यहां अंचल में जो है उस सरकारी अमीन को यह पता नहीं चल पाता है कि आखी इस जमीन को कैसे न पा जाए तो जब जब नापी होता था सरकारी अमीन के द्वारा तो अध से बुला करके और नापी करवाने का काम करते थे तो यहां जो कुसमय हमारे बीच से चले गए हैं जहां अपोड़िये छती पूरे कुसभा समाज को ही नहीं बल्गे पूरे इस प्रखंड और जिला के तमाम जो लोगों हैं सबको छती हुई है और इनकी जो लडाई थे यह त बना दिये और इनकी सारी ख्याथ परीत है फिर भी अमीनी के बलपर होने बना दिया हापि हटो हम तमाम लोग यह मांग करते हैं कि अगर पर शावत पाइब विसुकरें गैश फिज्भ के अन्दूलन भी करने के लिए तियार हैँके असोसी समाजीदाल के लोग अरजक्शंग के लोग भी इसमें साथ है देखते हुए इन्होंने कैसे परिबार को लेकर के लड़ाई जगड़ा में संपत्ती को छोड़ करके इन्होंने शिक्षा के बदोलत पर अपने बाल बचों के इतना प्रकास्ता पर पहुंचा दिया बिड़ने मिलें कभी खुजनी से बिलेंगे इं इसे ब्यक्ति के अगर हत्या हो जाती है इस से बड़ा और क्या हो सकता है ऐसे उन्हें समाज की सुझनीक बस्तु है कि भाई ऐसे ब्यक्ती की अगर हत्या होती रहे कि समाज कैसे चले पूरा जिंद्गी राजनीतिक में ब्यतित कर दिया कभी भी ऐसा सही जगदेव बाबु के हत्ते होने के बाद पोई ऐसा ही जैनती नहीं होगा दो फरवारी ओला में जिन्हों करनी नहीं गए सायदी लोग कभी छोटा यूवा नहीं हो किसी भी परिस्तिती में लोग भेजते थे वह अकेले भी जाजा करके इन्होंने पुरा संगठन में अपना जोग देते रहे इनके बारे में यतना भी कहा जाएगा उतना ही कम होगा लेकिन दुर्भाग कहिए इनके कि कुछ असमाजिक तत्यूं ने इनके हत्या कर दी हत्या करने वाले भी कभी इस नहीं सोचा होगा कि भाई ऐससे महान ब्यक्तिकश वह हत्या करने हैं जिंदिगी भर तरपन की मसूस करते रहेगा और कोई हांसिल होने वाला चीज नहीं है इसलिए मैं यही आग्रा कि हत्यारों के जुन्हों ने ऐसा कर्म किया है उसको कड़ी से कड़ी संजा मिलने मिलने चाहिए यही तभी जाकर के इंदर देव परसाद वर्मा की सत्य संधाद यह होगी बाबा साब अमिलकर रहा जदी बैमानों के सिरिंखला तेजी से मन रही हो तो इमांदारों को अगर नहीं चाहते होगे तो कभी सुधार नहीं होगा जैसा हकाई बर्मा जी बाबा साहब जब्देव प्रसाद के एस्पिरेशन को प्यहारिक धरातल प्रुतानिक करम में ही गुर्बानी दे दी है और जैसे जैसे समय बितेगा बर्मा जी गुर्बानी का रंग सुर्ख ह होता जाए जगार धक्स्ता कर रहे है मानिय जनेश्वर मेहता जी यूम इस सभा में उपस्तित तमाम शंगठनों के पदाधिकारे काज करता उपस्तित भायों बहनों बच्चों बच्चियों आप सबों से कहना यही है कि अमर सहीद बिहार लेलीन जगदेव परसाद जी का मान सम्मान आन को आगे बढ़ाने के लिए सोसि समादल के राज समीती सदस के रूप में इनरदेव परसाद बर्मा की हत्या चाहे जो असमाजिक तत्व किया है वह बहुत ही बला तेचार किया है वह हत्या किसी बेक्ती का नहीं किया है यह अमर सहीद जगदेव परसाद के और नबे परतिसाद इस देश के सोसितों और बंचीतों के हक अधिकार का हत्या किया है इसलिए हम परसाद से यह मांग करना चाहते हैं परसाद को यह हम बात चिता देना चाहते हैं कि सोसित समादल राश्टिये लेबल पर यह संगठन है बिहार ही नहीं पूरे देश लेबल पर यह आंदोलन होगा अगर परसाद कातिल को पकड़ने में अगर लापरवाही बरत्ती है और समाज से हम अपच्छा करेंगे कि एक ही कातिल का एक ही सजा है फासी जब तक हम कातिल का हत्यारा का जब तक हम लोग फासी नहीं दिलाते हैं तब तक हम लोग एक जूट रहें संगठित रहें आज मैं अखिल भारतिय किसान महासभा की राष्टिय कमीटी की तरफ से भागपा माले की किंद्रिय कमीटी की तरफ से शोशितों के नेता बाम पंथी नेता इंद्रदेव प्रसाद बर्मा को श्रद्धाल सुमनर्पित करता हूं लाल सलाम कहता हूं इनकी हत्या की जितनी निंदा की जाये वो कम है और हमारी भी मांग है कि जिस किसी ने भी हत्या की है प्रसाशन उसकी जाँच परताल करे और हत्यारों को कड़ी से कड़ी सदय दे सोसित समाजदल अर्जक संग ने देश में जो मीशन चला रखा है जिसके आप सब सिपाही है यहां रामपरसाद जी भी है और कई परचित साथी है मैं इसको गहराई से देखता हूं महसूस करता हूं और आज के दौर में इसका महत्व और बढ़ गया है मोदी राज में जब मनुवाद को अस्थापित कर देने की दिन राज कोशिश चल लही है तमाम तरह के शड़यंतर चलना है इसको कॉर्पोरेट मनुवाद भी हम कहते हैं तो उस इस्थिती में इंद्रदेव बर्मा का चले जाना बहुत बड़ी छती है कोई एक तपता हुआ बहुत तपती हुई जमिन से निकल करके कोई इंसान बुद्धी विवेक आत्मसाथ करते हुए इतिहास भुगोल को समझते हुए समाज को समझते हुए संस्कृति की आलोचना करते हुए अपने को विक्सित करता हुए इस लेवल तक पहुँचता है तो इतना आसानी से कोई नया पैदा नहीं हो जाता है और मारने वालों को सोचना पड़ेगा यहत्या कुछ मुझे मास्टर जग्दीश जो अंबा में थे और बाद में भोजपुर के अस्थापना के उन्होंने उसी तरह के हत्या मुझे लगती है मुसहर जाती के लोगों को उक्सा करके जमिनदारों ने मास्टर जग्दीश की हत्या करवा दी थी चोर-चोर हला करके अब बाद में पूरा वो मुसहर टोली जो है शोक में बदल गया कि हमने किसको मार डाला एक इस किसम के व्यक्ति को जो क्यवल एक परिवार का नहीं है वो आपके घर का क्यवल नहीं है वो एक समाज का नेता है अगुआ है मारने के पहले उसका भी मुल्यांकन करना पड़ेगा क्या आप उसकी विचारधरा को मारना चाहते हैं वो सोशितों के लिए लड़ रहा है बराबरी के लिए लड़ रहा है समानता के लिए लड़ रहा है उसका एक बड़ा योगदान है देश समाज में उसके आप हत्या कैसे कर सकते हैं दूश्मन कोई हत्या करेगा उस तरह से सामन्तवादी ताकर तो उसके खिलाप लडाई ही है उसको बरदास्ट कर लिया जाएगा उसके खिलाप लडाई होगी लेकिन जो फाई यार है जो बातें आ रहे हैं घर परिवार से निकल करके तो ऐसा कोई कैसे कर सकता है इसलिए बहुत निंद्र निये है यह नहीं बरदास्ट किया दा सकता है इस पर शर्म करना पड़ेगा पीडियों तक शर्म करना पड़ेगा इंदर्देव बर्मा शिर्फ आपके परिवार का एक मेंबर नहीं है, इंदर्देव बर्मा इस परिवार का हिस्ता है, जो यहां जमा है, जो देश से बिहार चाया है, इसलिए बहुत पिड़ा है मन में, जब हम बाहते थे, तो एक प्यार, एक स्ने, और आज बिल्कुल हम कहे रहे हैं, एक बड़ा भाव पैदा हो गया, आपकी लड़ाई, जरूरी लड़ाई, आज हर मुल्य को उलड़ देने के कोशिश की जा रही है, इस्त्रियों के साथ भेद भाव का प्रश्ण हो, दलितों के साथ छुआ छुद का प्रश्ण हो, कुछ रखने पर हत्या हो रही हो, औरतों कमणी पूर में नंगा गुमाया जा रहा हो, आज हम देख रहे हैं कि दुनिया की सोशन की ताक्तें, फिलिस्तीन में वो क्या लड़ाई है, दूसरा की जमीन है, यहूदि उस पर बसे किसी तरह से आ करके, धीरे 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 बेढ़ाते गए, आज फिलिस्तीन वाले छोटे दैरे में सिमट गए, लाखो की आबादी कुछ वर किलो मीटर में गुसा दी गई, और दूसरा वला करके खड़ा हो गया वहां पर, कि अब यह हमारी जमीन है, यह देश हमारा है, अब यहां इसराइल रहेगा, फिलिस्तीन हमारे जाओ, तो जहां पूरा देश को कबजा कर लेने की, तो यहीं पूरे हर जगह चला, तुम्हारी जमीन पर हम कबजा कर लेंगे, और तुम अभी यहां से जाओ, और इसके पक्ष में दुनिया के बड़े-बड़े लोग, अमेरिका, पूरा यूरोब, इंगलेंड, व हो गया, पुँञी वात सबसे बेहतर वेवस्फा के बतार निकल क्या गया, कहां है अज फ्रांसिस फुक्राम, हम कहना चाहते हैं, कि मानो सबभेता को यह बिवस्फा नहीं चाहिए, मानो सबभेता को यह कीन्सा, यह नफरत, यह लूट नहीं चाहिए, अभी इतिहास को आगे जाना है उसको एक खुशाली का बराबरी का समानता का इतिहास चाहिए शान्ती और प्रेम का इतिहास चाहिए और इंद्रदेव प्रसाद बर्मा जैसे लोग इसी मीशन के एक सिपाही थे कि दिन रात इसके लिए समाज में प्रेरणा जगाते थे अपने विवहार से बात से काम से भिचार से उनके प्रती सचि सरधान्जली Emily ही कि आज उन्होंने अधूरा काम छोड़ा है इसे हमें पूरा करना होगा हमें अपने कंधों पर लेना होगा और नए साथियों को भी नौज़मानों को भी संकल्प लेना पड़ेगा इस मिशन में जुटने के लिए एक बहुत बड़ी बैचारिक लड़ाई चल रही है सदियों से जिन लोगों ने शोशित हमें बनाया है आज आदी की लड़ाई में क्योवल अंग्रेजों को हम नहीं भगा रहे थे अंग्रेज भागे तो सामन्त साही भी खतम हुई जमिनदारी उनमूलन कानून पास हुए भूमी सुधार कानून पास हुए संबिधान में डॉक्टर भीम राव अंबेदकर ने कहा कि हर को एक भोट देने का अधिकार होगा आज उस सब को उलड़ देने की कोशिश चल लही है फिर से सेंगौल रखा जा रहा है सेंगौल क्या है राजदंड है राजा के आदेश पर यह देश नहीं चलेगा अब यह जो राजा है नीचे जो बैठे हुए हैं इनका भोट से राजा पैदा होगा राजा का बेटा राजा नहीं होगा तो हर चीज को उलड़ने की जो कोशिश चल लही है और इसमें एक ऐसा नायक मैंने कहा कि बहुत दिन से किसी को हक नहीं है अगर मारता है तो अपने समाज को गुलामी की तरफ धकेलता है कि इसलिए चिंतन मंधन करना होगा जमीन आए जाएगी इंदर देव वर्मा की सबसे बड़ी उपलब्धी यह नहीं है कि उन्होंने बेटे को डाक्टर बना दिया बहुत डाक्टर मिलेंगे लेकिन इंदर देव वर्मा जिस विचार को बढ़ा रहे थे जिसे समाज को प्रोरीट कर रहे थे सोसित समाज को जगा रहे थे कि ऐसा बहुत कम लोग मिलता है रेयर लोग मिलता है तो मैं ज्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा आज वो दो मई वाला केस अभी भी चल ला है उसकी तारीक थी इसमें डेट आज था इसे में लेट हुआ जज ने अगला डेट देने में देर किया तो फ्राबिलंब कुस हम क्यों कि हाँ महां भी लोग इनतिजार कर रहे हैं और मैं हर धंग से पूरे परिवार के साथ उनके बच्चों के साथ weda on the प्यूर परिवार के साथ अपने को जोड़ता हूँ अवी स्ट परिवार के साथ तो हम जुड़े हुए है यह जो यहाँ परिवार उपस्थित है इंदर देव बर्मा का परिवार है यह और इस जंडे को यह परिवार जुकने नहीं देगा एक इंदर देव बर्मा के मार देने से उनकी विचारलहरा खतम नहीं हो जाएगा यहां संकल्प लेने वाले हजारों नौजवान कतार में खड़े हो जाएंगे इंदरदेव परसाद बर्मा अमर रहें और इंदरदेव परसाद बर्मा के सपनों को हम आगे तक बढ़ाएंगे इसका संकल्प लेने वाले हजारों कारेकरता खड़े हो जाएंगे और ये समाज जो अपने को बुद्ध का अशोक का बारिश मानता है तो निश्चित रूप से आज बहस जा रही है आज बुद्ध तक बहस जा रही है इतिहास में नई नई खोजें सामने आ रही है तो मैं इस समाज के लोगों से भी कहूंगा कि निश्चित रूप से आपको पूरे समाज का नेत्रित करने के लिए राजनितिक बैचायक रूप से मज़ूत होना है और सरवाद रास्ता नहीं होगा चालाकी रास्ता नहीं होगा विचारभारा और सिद्धान्त रास्ता होगा उसूल जिन्दा रहेंगे सधियों तक वो वही जिंदा रहते हैं, व्यक्ति मर जाता है लेकिन विचार ही जिंदा रहता है, तो मैं एक वार फिर से अपने प्रिये साथ ही, अनन्य साथ ही, अपने कामरेड इंद्रदेव परसाद बर्मा को फिर से सरधाशुमन रपित करते हूए, मैं उन्हें नमन करता हूँ, अपनी बात्समाग करता है। आज इंदर्देव बाबु का शहादत दिवस में हम लोग उपस्थित हैं। इंदर्देव बाबु एक वैसे बिशार धारा के वाहत थे। जो भारत के विशुगुरु और लोग तांत्रिक भारत, समरीद भारत और अखंड भारत को बनाने वाली आज भारतिये संविधान के संरक्षक के रूप में इस विचार धारा के बाहत थे हमारे इंदर्देव परशाद बर्मा जी। और इस विचार धारा को बढ़ाते हुए इन्होंने शमाज को जो संदेश दिया। हम लोग ये आज प्रन करें कि विचार धारा जो था भारत का संविधान के प्रती और बुद्ध के प्रती उस विचार धारा को हम लोग भोने का प्रियास करें आज दिनांक बाईसेगार दुहजार तेईस पियह सोक सभा जसह काई इंदरदेव परशाद बर्मा उम्र चपन बर्ष पिता जसह काई राम पती महतो गराम चिलकी विघा थाना यंबा परखंड कुटुमबा जिला औरंगावाद परदेश विहार की मिर्तु दिनांक दसेग दुहजार तेईस दिन सुक्रवार को समय नो बजे अस्थानरे गनिया जमना मोड पर हो जाने से हम सभी काफी दुखी है और यह सोक सभा मिर्तक के परती सरदांजली एवन सोक संतप्त परिवार के परती संबेदना परकट करती है और निवेदन करती है कि यह अपुर्निय छती और अपार दुख के धैर्ज के साथ सहन करते हुए दैनिक कार्जों में लग जाएं और आप जहां जिस अस्थान पर आप बैठे हुए हैं वहां सभी लोग खड़े हो करके दो मिनिट का हम मौन रखेंगे इसके बाद सभाकी कार्जवाई समाप की कि यहां सब करते हुए हैं हुए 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 सभा की कारजवाही समाप के जाते हैं साथियों नैशनल जन्मंच को सबस्क्राइब करें साथ ही बेल आइकन की घंटे को बजाएं